देती क्या सुनाई देती है। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। और आज हम लोग बात करने वाले हैं RANCHI UNIVERCITY, ठीक है, and Nilambar Pitambar university MDC paper के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। और इतना आप कर लीजिएगा तो डेफिनेटली आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं छूटेंगे। MDC semester 3, और इसमें हम लोग जानने वाले हैं, क्या जानेंगे देखिए, semester 3 में बहुत सारा टॉपिक है जिसमें से हम लोग जानेंगे MDC 3F human rights के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। पहले सिलेबस देख लीजिए, ये है आपका सिलेबस। सिलेबस के अकॉर्डिंग 75 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। पास करने के लिए आपको 30 नंबर लाना होगा। क्वेश्चन आपका 1 मार्क्स वाले 5 होंगे, 1 नंबर या 5 गो, 5 मार्क्स वाले 2 यानी कि 5 नंबर या 2 गो, और 15 मार्क्स वाले टोटल 6 क्वेश्चन आएंगे जिसमें से किसी 4 को बनाना होगा। गॉट it, ठीक है। तो 4 को बनाए हुए तो नहीं समझ गए ने? हम्म, चलिए समझ गए आप लोग। और देखिए क्या क्या पढ़ना है, हिंदी इंग्लिश दोनों में मैं बता दे रहा हूँ, और उसके बाद क्वेश्चन भी दूंगा हिंदी इंग्लिश दोनों में, ठीक है। Maximum input and, uh, sorry minimum input and maximum output होगा। तो हमारा यूनिट 1 है, इसमें आपको पढ़ना है an introduction to human rights, यानी कि मानव अधिकार का परिचय के बारे में, ठीक है। Then आपको पढ़ना है international protection and promotion of human rights के बारे में। थर्ड है हमारा यहाँ पे human rights in India, यानी कि भारत में मानव अधिकार के बारे में। फोर्थ पढ़ना है आपको यहाँ पे protection and promotion of human rights in India, ठीक है, यानी कि भारत में मानव अधिकारों के संरक्षण के लिए क्या किया जा रहा है। और फिर ये आपका issue and, uh, concern in human rights, यानी कि मानव अधिकारों के अभी कौन-कौन सी समस्याएं देखने को मिल रही हैं, वो सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये देखिए मैंने आपको सब कुछ दे दिया हिंदी और इंग्लिश दोनों करके। और ये इस टेक्स्ट बुक है रेफरेंस की जो आप पढ़ सकते हैं, लेकिन आप लोग में से बुक बहुत कम लोग पढ़ते हैं ना, सब गेस्ट पेपर पढ़ते हैं प्रोफेसर। <laughs> चलिए तो देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे, अ, MDC 3F human rights मानवाधिकार के क्वेश्चन, और ये सभी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टोटल 10 हैं। इन 10 में अगर आप सबको सॉल्व कर लीजिएगा घर पे, ठीक है, तो डेफिनेटली मैं बोल रहा हूँ आपके क्वेश्चन एक भी नहीं छूटेंगे एग्जाम में, ठीक है, क्योंकि रिकॉर्ड रहा है भाई। चलिए, क्योंकि सिलेबस से ही मैं क्वेश्चन को लेता हूँ। पहला हमारा क्वेश्चन है, और ये सभी आपके या तो 5 मार्क्स के आएंगे या फिर 15 मार्क्स वाले आएंगे। जो 1 मार्क्स वाले आएंगे इसमें हम लोग ऑलरेडी human rights पे 3 वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, जिसमें आपका एक प्रीवियस ईयर उसको देख लेना है आपको, और ऑब्जेक्टिव का एक कर चुका हूँ, ठीक है, और ये आपका तीसरा वीडियो है। पहला हमारा क्वेश्चन है, मानवाधिकारों को परिभाषित करें तथा मानवाधिकारों की विशेषताओं को लिखें। इंग्लिश में है कि define human rights and write the characteristics of human rights. ठीक है, पंद्रह मार्क्स वाले जितने भी क्वेश्चन आएंगे इसका आंसर आपको तीन खड़ा पन्ना में करना है मैक्सिमम, और मिनिमम अगर आपको लिखने की स्पीड कम है तो दो खड़ा पन्ना, that means चार पेज, एक खड़ा पन्ना में दो पेज होते हैं। ठीक है, और फाइव मार्क्स का जो क्वेश्चन आएंगे उसका आंसर आपको एक खड़ा पन्ना का दोनों साइड में कर देना है। ठीक है, दूसरा हमारा क्वेश्चन है मानवाधिकारों का वर्गीकरण चार विभिन्न पीढ़ियों के आधार पर करें। देखिए चार गो पीढ़ी है, प्रथम पीढ़ी, दूसरा पीढ़ी, तीसरा पीढ़ी और चौथा पीढ़ी। ठीक है, इन सभी पीढ़ी को पढ़ना है और मानवाधिकार का वर्गीकरण करना है, क्लासिफिकेशन। ठीक है, आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका है यहाँ पे थर्ड नंबर, मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा क्या है, what is the universal declaration of human rights. ठीक है, तो ये जानना है कि मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन क्या है। नेक्स्ट है आपका फोर नंबर, मानवाधिकारों के संरक्षण में आरटीआई की क्या भूमिका है। ठीक है, आरटीआई, आरटीआई का फुल फॉर्म यहाँ पे पूछा जा सकता है, राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट। ठीक है, sorry right to information act ये बना था अधिनियम दो हज़ार पाँच में। ठीक है, और इसमें क्या भूमिका है मानवाधिकारों के बारे में, तो ये आपको बताने हैं कहाँ तक हमें ये मदद करते हैं। और आरटीआई के थ्रू देखिएगा कि कभी भी वैकेंसी या फिर कुछ भी हम लोग को जानकारी जानना होता है गवर्नमेंट ऑफिस से, तो हम लोग आरटीआई लिखते हैं तो उन लोग तुरंत हम लोग को रिप्लाई कर देता है कि इतने सीटें यहाँ पे वैकेंसी में फॉर्म गिरा है या फिर इतना इतना कर्मचारी का डेथ हुआ है। कोई भी जानकारी जानना हो तो आप आरटीआई से जान सकते हैं। ठीक है, अगला है मानवाधिकार तथा मौलिक अधिकारों में समानताएं और भिन्नताओं को लिखें। देखिए मानवाधिकार क्या है और मौलिक अधिकार क्या है। ठीक है, इनमें कुछ मौलिक समानताएं हैं और कुछ मौलिक विविधताएं हैं, इनको जानना है। ठीक है, अगला हमारा क्वेश्चन है मानवाधिकारों के संरक्षण में न्यायपालिका की भूमिका का वर्णन करें। कि ह्यूमन राइट्स जो हमारा कमीशन बना है, ठीक है, इसमें न्यायपालिका यानी कि कोर्ट, जो सिविल कोर्ट है, चाहे सुप्रीम कोर्ट है, चाहे हाई कोर्ट है, तीनों कोर्ट किस तरह से हमें रक्षण करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की संरचना तथा कार्यप्रणाली का वर्णन करें। देखिए हमारे देश में उन्नीस सौ तिरानवे में, कब? उन्नीस सौ तिरानवे में एक मानवाधिकार आयोग की स्थापना किया गया है। ठीक है, जैसे हमारा बहुत सारा आयोग है, जैसे यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है, ठीक है, संघ लोक सेवा आयोग, उसी तरह से मानवाधिकारों की रक्षा के लिए उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना की गई, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। ठीक है, इसमें क्या-क्या काम होता है, इसका कौन-कौन सा पावर है, शक्ति क्या-क्या है, वो चीज़ बताना है। ठीक है, अगर आपका ये क्वेश्चन आएगा, चाहे आपका ये क्वेश्चन आएगा, दो में से एक डेफिनेटली आएगा। झारखंड राज्य मानवाधिकार आयोग की संरचना तथा कार्य एवं शक्तियों का वर्णन करें। ठीक है, सेम चीज़, ये आपका नेशनल लेवल का है और ये आपका स्टेट लेवल का है, दो में से कोई एक ही आएगा और पक्का है कि एक आएगा। आगे देख लेते हैं, जो लोग इंग्लिश में कंफर्टेबल हैं वो लोग इंग्लिश में आंसर कर लीजिएगा। ठीक है, बाकी ये रहा इंग्लिश का क्वेश्चन।
क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे नेक्स्ट कि मानवाधिकार के बदलते आयाम तथा प्रमुख चुनौतियों का वर्णन करें। Describe the changing dimension and major challenge of human rights. That means कि मानवाधिकार में जो अभी देखिए मनुष्य के बहुत सारे अधिकार हैं, जैसे जीवन का अधिकार है, ठीक है, स्वतंत्रता का अधिकार है, स्वास्थ्य संबंधी अधिकार है, शिक्षा का अधिकार है, ठीक है, तो बहुत सारे अधिकार हैं। इन सब में वर्तमान समय में बहुत सारी चुनौतियां हैं, जैसे गरीबी, भूखमरी, बेरोजगारी, ये सभी चुनौती है ना यार, ठीक है, और आतंकवाद। तो इन सभी चुनौतियों के बारे में बताना है कि कैसे इनसे निजात पाया जाएगा, क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। इसको ज़मीनी स्तर पे आपको सोच सोच के लिखना है, केवल किताब से पढ़ के नहीं। किताब पढ़िए, दिमाग लगाइए और अपने स्तर पे भी सोचिए, थिंकिंग कीजिए कि मैं ज़मीन पे उतरा हूँ और इसको सॉल्व कैसे करूँगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे मानवाधिकारों के प्रचार तथा संगठन के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन कैसे जिम्मेदार हैं, ठीक है। How international organisation for the promotion and organisation of human rights are responsible, ठीक है। तो मानवाधिकार जितने भी है ये कैसे जिम्मेदार है, हमारा जितना भी अधिकार है, ठीक है, इसको हम लोग ग्लैमराइज कैसे करेंगे, मतलब प्रचार कैसे करेंगे, लोगों तक कैसे बताएंगे। तो इसके लिए बहुत सारा प्रोसेस है। या तो हम एड दे सकते हैं टीवी में, प्रचार में, पेपर में, बीच बीच में, स्कूलों में पढ़ाया जाए, ठीक है, किताब से थ्रू। तो ये सब आपको बताना है, आइडिया सब आपको सोच सोच के लिखना है, किताब को भी पढ़ना है और सोचना भी है, दोनों का यूज कीजिए, दिमाग का भी, ठीक है। जिसका यूज नहीं कीजिएगा ना वो यूजलेस हो जाएगा। अगला है हमारा मौलिक अधिकार कर्तव्य और मौलिक अधिकार, ठीक है, मौलिक कर्तव्य और नृत्य निर्देशक नहीं, सॉरी, नीति निर्देशक होगा, यहाँ पे गलती हो गया। नीति निर्देशक सिद्धांत पर मानवाधिकार पर क्या प्रभाव पड़ता है ये आपको बताना है, ठीक है। What impact have fundamental rights, fundamental duties, ठीक है, choreographic principle held on human rights. तो ये चीज़ आपको बताना है कि मौलिक अधिकार क्या है, छः को मौलिक अधिकार है, अमेरिका से लिया गया है। मौलिक कर्तव्य ग्यारह है, रूस से लिया गया है। नीति निर्देशक सिद्धांत राज्य में मनाया जाता है, ठीक है, राज्य के लिए, नागरिकों के लिए, और यह आयरलैंड से लिया गया है। इनमें क्या समानताएं हैं और क्या भिन्नताएं हैं ये चीज़ बतानी है, ठीक है। कौन से अनुच्छेद में कहाँ से आता है ये आपको बताने हैं। तो इस तरह से आपके टोटल मैंने दे दिए और ये सारा का सारा पीडीएफ सात पेज का पीडीएफ है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब आपका काम क्या है सुनिए ध्यान से। अब आपका काम ये है कि मैं जितना भी क्वेश्चन दिया हूँ इन सभी को आप लोग घर पे सॉल्व कीजिए, ठीक है। कैसे सॉल्व करना है तो सॉल्व आपको जितना भी क्वेश्चन है सबसे पहले एक कॉपी में नोट कीजिए इसको, ठीक है। और इन सभी का आप लोग आंसर या तो गेस पेपर से ढूंढिए या फिर गेस पेपर में नहीं मिलता है तो गूगल से, और सभी पे कम से कम दो-दो पेज घर पे लिख के जाइए, ठीक है। और जिस दिन एग्जाम होगा उस दिन सबको रिवाइज कर लीजिएगा, बस इतना सा करना है। और इतना भी नहीं कर पाएंगे तो ba छोड़ दीजिए, मत कीजिए ba b.com b.sc, graduation करना छोड़ दीजिए, ठीक है। इतना मेहनत तो करना पड़ेगा बस, ठीक है। ओके बाय, सब कुछ दे दे रहा हूँ, बस आप लोग को मेहनत करना है, आंसर खुद खोजना पड़ेगा, क्योंकि आंसर भी अगर मैं दे दिया तो फिर मेहनत आप कहाँ कर रहे हैं, ठीक है, वो तो फिर रटा रटाया हो जाएगा। आप लोग आंसर खुद से कीजिए, बाय। और हाँ, कोई दोस्त होगा तो उन तक भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। ओके डियर माय फ्रेंड्स, हाँ वीडियो को लाइक कीजिएगा ना, हम आपसे पैसा नहीं लेंगे, <laughs> बस लाइक कीजिए।